ओके हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? और आज हम चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट करेंगे Class 6 का, named as CHANGES AROUND US। So everyone, बहुत इजी चैप्टर है ये, मतलब इस चैप्टर में जो पढ़ाया जा रहा है मैं आपको पहले वो बता दूँ। बहुत इजी चैप्टर है और हमारे आसपास जो भी चेंजेस होते हैं बस उसके बारे में इस चैप्टर के अंदर हमें पढ़ना है, that's all, और कुछ नहीं है इस चैप्टर के अंदर। ओके, जैसा कि इसका नाम है CHANGES AROUND US, तो थोड़ा समझाता हूँ। Okay, can all changes always always be reversed? Simply यहाँ पे क्वेश्चन है एक कि जितने भी चेंजेस जो होते हैं हमारे सराउंड्स में वो रिवर्स हो सकते हैं, यानी बैक हो सकते हैं। लाइक like कोई चीज़ अगर ऐसे रखी थी, हमने उसे पकड़ के ऐसे रख दी, राइट, तो क्या हम उसको दोबारा ऐसे रख सकते हैं? अब बड़ा मतलब एक पेन के लिए, जैसे कि मैंने अभी पेन का एग्जांपल दिया, पेन के लिए तो काफ़ी इजी होगा, मैं आपको दूसरा एग्जांपल देता हूँ। कहने का मतलब फ्रिज में हम पानी रखते हैं और वही अगर फ्रिज में ना रख के उसके रेफ्रिजरेटर में रख दें तो वो पानी की जगह, लिक्विड की जगह बर्फ़ यानी सॉलिड बन जाएगा, राइट। अब क्या वो बर्फ़ दोबारा पानी बन सकता है? ऑब्वियसली यस, वो दोबारा बन सकता है। तो हाँ, काफ़ी सारे, ज़रूरी नहीं सारे के सारे जो चेंजेस हैं वो रिवर्स हो जाएं, लेकिन हाँ बहुत सारे चेंजेस ऐसे हैं जो रिवर्स हो जाते हैं। उन्हीं में से एक एग्जांपल मैंने आपको अभी पानी और आइस का दिया। ओके, अब यहाँ पे दूसरा पैराग्राफ लिखा है, सारे एग्जाम्पल्स हैं आपके NCERTs की। Take balloon and blow it, size of a balloon has changed, it can come back into its original form too. ठीक है, सिंपली यहाँ पे लिखा है एक बलून लो और उसमें हवा भरो। ठीक है, पहले तो बलून कैसा था, इतना छोटा कुछ, और हवा भरने के बाद वो काफ़ी बड़ा हो गया। It's obvious सी बात है ना यार, उसमें हवा बढ़ेंगे तो, तो उसकी मतलब जो साइज़ था वो it's obvious है चेंज होगा, राइट, वो फूलेगा, है ना। तो क्या हम उस गुब्बारे में से हवा निकाल कर उसे वापस उसकी शेप नहीं दे सकते? It's obvious. तो ये प्रोसेस कैसा हुआ? रिवर्सिबल। ओके, अब दूसरा एग्जांपल ले सकते हैं। Toy aeroplane made by paper can be drawn into paper again? No. अगर आप एक पेपर से एक एरोप्लेन मतलब टॉय बनाते हो, it's obvious यार उसमें कट तो लगेंगे, ठीक है, लेकिन विदाउट किसी मतलब बिना किसी हेल्प के आप उस पेपर को जोड़ सकते हो, और अगर आप जोड़ भी दोगे तो उसके वो कट्स के जो निशान है वो दिखेंगे, वो पहले जैसा दोबारा नहीं हो सकता। तो ये कैसा प्रोसेस हुआ? ये इरिवर्सिबल हुआ, जहाँ की हमारा ये रिवर्स यानी दोबारा वैसा हो गया था, रिवर्सिबल प्रोसेस, ठीक है। लेकिन इस एग्जाम्पल में वो रिवर्सिबल प्रोसेस नहीं है, ठीक है। अगर आपने एक पेपर को काटा और उससे कोई भी टॉय बनाया, डजेंट मैटर एरोप्लेन और समथिंग, लेकिन वो अब दोबारा वैसा प्लेन शेप में नहीं आ सकता, राइट। एक पेपर से रिलेटेड एक एग्जांपल आपके सामने है। इस पेपर में मैंने अभी लिख दिया है, क्या इसको मैं मिटा सकता हूँ पेन को? नहीं, लेकिन वहीं अगर पेंसिल होती तो मैं मिटा सकता था। तो पेंसिल वाला रिवर्सिबल और पेन वाला इरिवर्सिबल। ओके, एक लास्ट देखते हैं। Roti made by dough can be drawn into dough again. Simple, जो मैं मतलब आटे की जो रोटी रोटियां बनती हैं जो हम खाते हैं, उस आटे को हम रोटी का शेप दें और दोबारा उसको मतलब मरोड़ के दोबारा उसी डो की शेप में दे दें, तो can't do can't we do it? Yes we can do it. लेकिन वहीं अगर हम बात करें उस रोटी को अगर हम सेक देते हैं, लाइक पका देते हैं, ओके, बेक करते हैं उसको, देन वो दोबारा उस डो में कन्वर्ट नहीं हो सकती। तो आपको एक ही एग्जाम्पल के अंदर रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस दोनों का एग्जाम्पल मिल गए। तो इन तीनों एग्जाम्पल्स के मतलब से हम सिर्फ दो चीज़ सीखते हैं कि प्रोसेस कैन बी रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल। रिवर्सिबल का सिंपल सा मतलब जो प्रोसेस रिवर्स यानी जैसा था वैसे दोबारा चला जाए। ओके, इरिवर्सिबल मतलब वो जिसने जो शेप गेन करी है, मतलब अल, अलग जो शेप जो गेन करी है वो उसी में रहेगा, अब अब उसका कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, दैट्स सिंपल. मैं आपको और थोड़ा सा अच्छे से समझाऊं तो यहाँ पे जैसे कि ये अगर बिफोर वाली कंडीशन है, यहाँ पे बिफोर वाली कंडीशन है, ठीक है, और ये कुछ आफ्टर वाली कंडीशन है। तो रिवर्सिबल प्रोसेस में जो है, रिवर्सिबल प्रोसेस, ये सर्कल स्क्वायर भी बन सकता है और अगेन ये स्क्वायर सर्कल भी बन सकता है, लेकिन इरिवर्सिबल में, सॉरी, इरिवर्सिबल में ऐसा नहीं होगा। अगर ये सर्कल स्क्वायर बन गया तो ये सर्कल स्क्वायर ही बना रहेगा और ये दोबारा सर्कल नहीं बनेगा। बस इतना से सिंपल सी बात है। ओके, अब हम बात करते हैं कुछ और बातों की जो आपके NCERT में लिखी हैं। ओके, यहाँ पे लिखा है but take a inflated balloon and prick it with a needle, no change can occur now. वही बलून का एग्जाम्पल है। यहाँ पर अब एक बलून लो इन्फ्लेटेड, मतलब फूला हुआ गुब्बारा लो, उसको सुई से चुभा दो उसके अंदर, क्या होगा, वो फट जाएगा यार ना। अब अब वो अपना पुराना वाला शेप गेन नहीं कर सकता, फूला हुआ शेप अपना गेन नहीं कर सकता, इरिवर्सिबल। ठीक है, draw a aeroplane and cut it out, no change can again. ठीक है, अच्छा एक चीज़ यार, ऊपर वाले जो एग्जांपल्स थे ना उसमें हमने पेपर को फोल्ड करके बनाया था, I am sorry, ठीक है, नो प्रॉब्लम फॉर दैट। ऊपर वाले एग्जांपल में पेपर को फोल्ड करके, लेकिन यहाँ पर हमने पेपर को कट करके, तो वहाँ पे जो है वो है रिवर्सिबल, लेकिन यहाँ पे irreversible. I hope it's not confusing, काफ़ी ईजी सी चीज़ है। ऊपर वाले एग्जाम्पल्स में हमने एरोप्लेन को फोल्ड करके बनाया था, जहाँ की नीचे वाले एग्जाम्पल में इसे फोल्ड ना करते हुए इसे कट करा है। ओके, अब हाँ रोटी वाला एग्जाम्पल भी है। Roll out a roti and bake it, no change कहना करना हो, जैसे कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। अब एग्जाम्पल मतलब दूसरा पैराग्राफ देखते हैं। From above examples we conclude that objects can change and come into original shapes until a specific change, ठीक है। जितनी भी एग्जाम्पल हमने लिए हैं इनमें हमने सिर्फ एक ही चीज़ देखी कि जो भी ऑब्जेक्ट हैं वो एक, एक स्पेसिफिक चेंज के बाद अब दूसरे शेप में जा भी सकती हैं और उससे वापस भी आ जा सक-, आ जा सकती हैं। ओके, दूसरी चीज़ की बात करते हैं, could there be other way to bring a change, मतलब क्या यहाँ पे और भी ऐसे मतलब तरीके हो सकते हैं जिससे हम चेंजेस ला सकें। So let's see if there is. Okay, I think this is visible to you all, yeah that's correct. अब एक्सपैंड की बात करते हैं। Okay, what is expand? Cart wheel examples हैं, मतलब एक्सपैंड के आपको मीनिंग बताऊंगा, ठीक है, और यहाँ पे कुछ उसके एग्जांपल है। Increase in size of a particular object under high temperature और इंटरनल प्रेशर। एक्सपेंड का क्या मतलब, सिंपल से मैं आपको बताऊंगा, बलून का एग्जांपल लेके बताऊंगा एक्सपेंड का मतलब क्या होता है। एक्सपेंड का सिंपल से मतलब समझ लीजिए फैलना, ठीक है। सबसे तो पह-, सबसे पहले आप हिंदी समझ लीजिए। एक्सपेंड का मतलब होता है फैलना, राइट। अब उसी को हम अब बुक की लैंग्वेज से समझते हैं। इंक्रीज इन साइज, ठीक है, ऑफ द पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट, मतलब किसी भी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का कुछ भी ऑब्जेक्ट है, ओके, उसका साइज में जब इंक्रीज होता है, अब वो इंक्रीज किस वजह से हो रहा है, या तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, ठीक है, इसलिए, या तो उसका इंटरनल यानी अंदर का जो प्रेशर है, हवा का जो प्रेशर है वो बढ़ रहा है। इन दो चीज़ों की वजह से एक्सपेंड होती है कोई भी चीज़, ठीक है। I hope it's understandable or it's too easy. Later on I'll give the example too for make it, it too easy, okay, for making it more easy, right? Uh, yes, पहले तो आपके NCERT का एग्जांपल ले लेते हैं। Cart wheel with metal rim fix to it, ठीक है। जो कार्ट व्हील होता है, कार्ट होती है, घोड़ा गाड़ी देखी होगी आपने, I hope सभी ने देखी होगी। तो उसके जो व्हील्स होते हैं उसके ऊपर ना एक मेटल की रिम चढ़ी होती है, एंड वो मेटल की रिम जो है वो उस टायर के सरकमफ्रेंस से थोड़ी सी छोटी होती है। तो it's obvious ना यार, अगर किसी छोटी चीज़ के ऊपर, I am sorry, बड़ी चीज़ के ऊपर कोई छोटी चीज़ चढ़ाएंगे तो यार इतना आसान तो नहीं होगा। तो जो आयरन स्मिथ होते हैं वो क्या करते हैं, आयरन स्मिथ, आयरन स्मिथ उसको गर्म करते हैं, मतलब उस, अ, रिम को, जो व्हील है उसका, कार्ट का व्हील का जो रिम है, लोहे का मेटल, जो मेटल का जो पीस है, उसको हीट, हीट में उसको हीट करते हैं और उस हीट की वजह से वो धीरे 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 एक्सपैंड करता है। एक्सपैंड इन द सेंस मैं आपको और बताऊं, आपने देखा होगा जो आयरन स्मिथ होते हैं वो लो-, मतलब लोहे को पहले गर्म करते हैं, बहुत ज़्यादा गर्म करते हैं, इतना कि उसका कलर रेडिश हो जाता है, बहुत ज़्यादा डार्क रेड हो जाता है। फिर उसे हैमर से पीटते हैं, बार बार पीटते हैं, बार बार पीटते हैं, ठीक है। उससे क्या होता है, एक छोटी सी कील भी इतनी चौड़ी सी हो जाती है, राइट। आप घर पे भी ट्राई कर सकते हो, मतलब आपको नहीं करना है, I am sorry. आप एग्जाम्पल देख सकते हो, जैसे कि मैं आपको दूंगा, जैसे कि फ़ोटो में एग्जाम्पल देखिए आप इसका, ये होता है कुछ एक्सपेंड, कुछ इस तरीके से होता है वो एक्सपेंड, ओके। तो इसी तरीके से जो व्हील का कार्ट है पहले उसे हीट से एक्सपेंड करते हैं और एक्सपेंड करने के बाद उस व्हील के अंदर उस एज अ फ्रेम उसे फिट कर देते हैं और उस कार्ट को मतलब अपने काम पे लगा देते हैं, दैट्स ऑल। तो मेरा सिंपल ऑब्जेक्ट यहाँ पे ये था कि जो एक्सपेंड का जो प्रोसेस है वो चीज़ों को हीट के थ्रू या फिर उसके इंटरनल प्रेशर के थ्रू, और प्रेशर के साथ हवा का प्रेशर, एयर, ओके, उसके प्रेशर से जो किसी भी चीज़ का अगर साइज़ बढ़ता है, राइट, उसे एक्सपेंड कहते हैं, expandation. Okay, is that clear, is that clear. यहाँ पे एग्जाम्पल भी लिख रखा है, एन इन्फ्लेटेड बलून, ठीक है, इन्फ्लेटेड बलून जैसे कि टेम्परेचर वाला तो व्हील कार्ट का दे दिया, ठीक है। अब यहाँ पे प्रेशर की बात हो रही थी, हमने जब, अ, जो बलून था, जब वो फ्लेटेड मतलब इन्फ्लेटेड नहीं था, बलून अप नहीं था, जब उसको हवा अंदर नहीं भर रखी थी तो वो कैसा था, उसके अंदर हवा का प्रेशर नहीं था। लेकिन जब हमने उसके अंदर से मतलब उसके अंदर हवा भरी तो वो कैसा हो गया, उसके अंदर हवा का प्रेशर बढ़ा। जब हवा का प्रेशर बढ़ा तो इंटरनल प्रेशर, राइट, उसके अंदर का प्रेशर तो इंटरनल प्रेशर, सिंपल, कोई रॉकेट SCIENCE नहीं कि इंटरनल प्रेशर कुछ अलग बता दिया हो। इंटरनल यानी उसके अंदर का प्रेशर, मैंने आपको बताया हवा जब हमने उस बलून के अंदर भरी तो उसके अंदर एक इंटरनल प्रेशर बना, ठीक है। अब वो उस इंटरनल प्रेशर की वजह से बलून धीरे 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 अपने बड़े साइज में आ गया, ओके। अब आपने कभी कई बार देखा होगा बलून के अंदर बहुत ज़्यादा हवा भरने से वो फट भी गया यार, जब उसके प्रेशर नहीं झेला पा, मतलब एक, एक वो भी पॉइंट आ जाएगा, बलून को फुलाते फुलाते एक वो पॉइंट भी आ जाएगा जब बलून उस प्रेशर को नहीं झेल पाएगा और वो फट जाएगा, बर्स्ट हो जाएगा। Okay brother, it's too easy to understand, बस यही एक्सपैंड है, दैट्स ऑल, और कुछ नहीं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जो आइस और वाटर वाला मैंने आपको एग्जांपल दिया था ना, दोबारा देखते हैं इसे। यहाँ पर ये आइस है एंड देन वाटर है एंड देन वेपर है। किसी भी चीज़ के तीन फॉर्म होते हैं, like solid, liquid and gas, okay, three forms of any particle और मैटर, ठीक है। आगे क्लासेस में आप इसको बहुत डीप में और अच्छे से पढ़ेंगे।
आइस को मेल्ट करते हैं तो क्या वाटर बनता है, राइट। और उस वाटर को जब एवापोरेट हीट और प्रोड्यूस करके और हीट प्रोड्यूस करते हैं तो एवापोरेशन के थ्रू वो वेपर बन जाता है, राइट। आगे चैप्टर्स में पढ़ोगे what is evaporation and condensation and freezing whatever, okay. लेकिन वहीं उस वेपर को अगर हम दोबारा हीट ना देकर उसका हीट ले लें, कहने का मतलब ठंड, मतलब ठंडी जगह पे रख दें, कंडेंसेशन के थ्रू वो दोबारा वाटर बन जाएगा, कंडेंसेशन के थ्रू वो दोबारा वाटर बन जाएगा, और वही वाटर अगेन उसको और ठंडा कर दिया जाए तो वो फ्रीज होकर फ्रीजिंग पॉइंट को आगे चला छोड़कर पीछे छोड़, फ्रीजिंग पॉइंट को पीछे छोड़कर वो आइस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये एक साइकिल है, ओके, ये एक साइकिल है, ice to water, water to vapour, and then water to, I am sorry, then vapour to water and water to ice. It's a cycle for the water, okay, it's too easy. और इस साइकिल के अंदर कुछ प्रोसेस भी होते हैं, जैसे कि मेल्टिंग का प्रोसेस, एवापोरेशन का प्रोसेस, कंडेंसेशन का प्रोसेस और फ्रीजिंग का प्रोसेस। That's all, और कुछ ज़्यादा रॉकेट SCIENCE नहीं है। I hope you understand, ठीक है। एक अच्छा सा एग्जांपल भी है, एक अच्छा सा फोटो भी है। Look at your screens guys. Okay, that's all for this chapter. Just, uh, a little bit there. अच्छा, this is the last, uh, means last two or three examples of your NCERT mentioned here that, uh, यहाँ पे बताया जा रहा है जितनी भी मतलब चेंजेस होते हैं रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल व्हाटएवर और नॉन रिवर्सिबल प्रोसेसेस, ओके, इनमें कुछ ना कुछ नया प्रोडक्ट बनता ही बनता है। ओके, सिंपल सी बात है, उसमें से कुछ ना कुछ नया प्रोडक्ट बनता ही है। ओके, इंसेंस जो स्टिक है आपकी फूलझड़ी, इसका एग्जांपल लेते हैं। जब हम फूलझड़ी को जलाते हैं, जलने के बाद क्या रहता है, एक अलग तरीके की गैस की स्मेल आती है हमें, स्मेल ऑफ गैस है, उसे देख तो सकते नहीं, ठीक है, लेकिन हम उसे स्मेल कर सकते हैं, और उसी, इसी गैस की वजह से पॉल्यूशन होता है, ठीक है। और ash produces as new material, उसमें से ऐश भी निकलती है, राइट। और जो राख होती है, जब पूरी जो फूलझड़ी है वो जल जाती है, जो राख बचती है वो ऐश, ऐश कहता है, राख को ऐश, राइट। तो दो न्यू मटेरियल प्रोड्यूस करे एक प्रोडक्ट से, कुछ चेंज होने के बाद दो नए प्रोडक्ट प्रोड्यूस हुए, ओके। तो ये कैसा है कमेंट में बताओ। ये इज that means फुलझड़ी को जलाना, is that the reversible process और इरिवर्सिबल प्रोसेस, ये आपको बताना है। ओके, इट्स टू इजी यार, बता देना, ठीक है, कमेंट में लिखना। स्मेल ऑफ गैसेस जो है आपको मतलब, अ, स्मेल करने पे, मतलब आप जब भी जलाओगे तो आपको पता लग ही जाता है कि हाँ यार एक अलग ही स्मेल आती है, तो वही स्मेल निकलती है, ये उसमें एक, एक प्रोडक्ट है, और दूसरा जो प्रोडक्ट है वो उसकी बची हुई ऐश है। अब बात करें तो मैच स्टिक की, तो मैच स्टिक्स जो बनती है भाई, उसके ऊपर जो छोटा सा रेडिश पाउडर होता है वो गन पाउडर होता है, ओके, जो कि जल जाता है ऑक्सीजन के साथ, ठीक है। और अगेन ऑक्सीजन कहाँ होती है? एटमॉस्फेयर में। अगेन क्या बचता है? वो जली हुई स्टिक और ऐश। और सिंपल यार, उससे कुछ हीट प्रोड्यूस होती है, राइट। हीट प्रोड्यूस के साथ साथ उसमें से भी एक डिफरेंट टाइप की स्मेल आती है, गैसेस जो है उसमें से भी एक स्मेल आती है। तो एक प्रोडक्ट से अगेन चेंज होने के बाद दो नए प्रोडक्ट मिले। यही हमें ये चैप्टर बताना चाहता है। हमारे आसपास जितने भी चेंजेस होते हैं उनमें से कुछ ना कुछ न्यू प्रोडक्ट बनता ही बनता है। ओके, एक और एग्जांपल जो डे टू डे लाइफ में आपने देखा ही होगा, मिल्क को जब हम हीट करते हैं, लाइक उसमें नींबू निचोड़ दीजिए, ठीक है, और उसे हीट करो और फिर देन ठंडा होने के लिए रख दिया, अगले दिन आपको कर्ड मिलेगा। अब दूध से दही बन गया, क्या ये रिवर्सिबल है या इरिवर्सिबल है? अगेन कमेंटेड डाउन, ठीक है। इस पूरे चैप्टर में अगर हमने कुछ पढ़ा है तो वो है रिवर्सिबल प्रोसेस और non reversible process. Non reversible simply irreversible है ना, सिंपल। तो इस पूरे चैप्टर का मोटिव ही रिवर्सिबल और non reversible products, I am sorry, changes के बारे में बताना था और इनसे प्रोड्यूस होने वाले मटेरियल्स के न्यू प्रोडक्ट के बारे में भी। That's all about this chapter. As I told you, this is too easy and too small chapter, so I hope you understand all the things from this chapter from my side. And uh, अगर यहाँ पे कुछ ऐसा है जो मुझे एड ऑन करना चाहिए अपनी वीडियोस में, so please let me know in the comment box. Thank you so much for watching my video. That's all for today. Bye bye.